करन जोहर के शो में रिसेंटली धमाका करने आई सारा अली खान के दिवाली बैश में भी हुए हैं कई बड़े धमाके क्योंकि सारा के रूमर्ड मिस्टर एक्स कार्तिकार्यन भी बने सारा के महमान तो वहीं रिसेंटली अपनी स्पेशल रिलेशन्शिप से बी टाउन में सबसे ज्यादा बज्स क्रियेट कर रहा रूमर्ड कपल अनन्या पांडिया और अधितिरोय कपूर भी आई यहां नजर तो सारा के इस दिवाली बैश में क्या कुछ हुआ खास चलिए कुछ इंसाइट पिक्चर्स के साथ आपको दिखाते हैं सारा के इस दिवाली बैश के सारे बड़े हाइलाइट्स मनीश मलोतरा और रमेश तोरानी की स्टार स्टाड़िट दिवाली पाटी के बाद सारा अलिखान का दिवाली बैश बन गया है बीटाउन की एक बड़ी हाइलाइट क्योंकि सारा की मॉम अमरिता सिंग, एस डिजाइनर मनीश मलोतरा और बागी बॉलिवुड सिलेप्स के साथ गेस लिस्ट में थे सारा के रूमर्ड एक्स बॉइफ्रेंड कार्तिक आरियन भी कार्तिक यहां नजर आए येलो कुर्टा और वाइट पजामाज में और अंदर जाने के पहले कार्तिक आरियन ने किया पैप्स के लिए हैपिली पोज बता दें कि करन जोहर के चाट शो में रीसेंटली सारा ने कार्तिक से ब्रेक अप के बाद गुद टर्म्स में फ्रेंडशिप पर बात की थी और कार्तिक को बताय था कूल वहीं केजो के शो का एक और कनेक्शन नजर आया अनन्या और अदित्य कीज अपीरेंस में और ये कनेक्शन है बहत स्पेशल खास इसलिए क्योंकि अनन्या ने करन जोहर के शो में अदित्यो और उनके रिलेशनशिप को बताय था प्राइवेट अन्स्पेशल और करन जोहर के शैट शो का वो एपिसोड स्ट्रीम होने के तुरत बाद, अनन्या एक बर फिर ऐसी पार्टी में पहुंची, जहां थे आदित रोएक कपूर भी. अनन्या ने रिलेशन्शिप में होने के सवाल पर के जो को हिंट किया था अपनी स्पेशल रिलेशन्शिप के बारे में. अनन्या ने कहा था, I don't think it is last season, I think it's forever. You should, I'm not saying you should deny your relationships or accept them. You should just do what works for you and I think some things are private and special and it should be kept that way. Well, Rumored Lovebirds को पार्टी के बहाने मिला कर सारा ने ठीक किया या नहीं, ये तो फैन्स ही तेह करेंगे. पर इतना जरूर है कि सारा अलिखान ने अपने Revelation और दिवाली बैश से create कर दिया है काफी सारा बाज. हाई कि अर ने अर्ण आर्ण झाल्ड करेंगे सारा ने बाल्ड करेंगे सारा ने करेंगे सारा वाल और दिया है.